Hello guys, welcome back to my new videos में बात करेंगे NIFTY 50 के बारे में कि कल किस तरीके से प्लानिंग करनी चाहिए। मार्केट क्लोज हुआ बाईस हज़ार टू सेवेंटी टू के अराउंड। ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो पहली जो पांच कैंडल बनी है लो पर आके बंद हुआ है हमारा मार्केट। ये एक दिक्कत वाली बात है। अगर हम कल गैप अप ओपन होते हैं तो हमारे लिए जो डे लो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। जल्दी से बात करेंगे। ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप जाके इस पे ज्वाइन हो सकते हैं, आपके ऊपर है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेंगी ट्रेड्स जो मैं अपने मेंबर्स को देखता हूँ। फॉर एग्जांपल ये एक ट्रेड दिया था 346 पे, जिसका हाई बना था 420, 142 इसमें एंट्री था Nifty में, 165 तक ये गया था। दो दो एक एक आध ट्रेड और दिया था जो इधर डाला नहीं है। आप लोगों को BankNifty में बोला था 48,970 के नीचे पुट साइड में जाने के लिए, और मार्केट काफ़ी नीचे गया, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप प्रॉफिट देख सकते हैं, मेंबर्स का प्रॉफिट लॉस जो भी है सब आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। तो जाइए और जल्दी से ज्वाइन करिए, आपका ही फ़ायदा है। चलिए अब बात कर लेते हैं मार्केट की। यहाँ पर हम थोड़ा सा 15 मिनट का चार्ट यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि एक बड़ा गैप डाउन हुआ है जैसा कि आपको देखने को मिल रहा है, और एक अलग दिन आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। अब इम्पोर्टेंट लेवल्स क्या है डाउन साइड के, वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कल के लिए कि मार्केट अगर फॉल करता है तो कहाँ तक ये आ सकता है। ये आ सकता है 22,200 तक, अभी हम हैं 72 पे, ठीक है। अगर और फॉल करता है तो हम इस लेवल तक आ सकते हैं, और ये लेवल है हमारे लिए 22,100 का, ठीक है। आ, ये है हमारे लिए लेवल 22,200 का, यानी कि अभी हम 272 पे, तो ये दो लेवल हमारे लिए कल डाउन साइड के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। अब बात करें अप साइड की, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो 22,350 एक इम्पोर्टेंट लेवल है, इसके ऊपर निकलेंगे आपको 22,450 तक के लेवल देखने को मिलने वाले हैं कल के दिन में। तो थोड़ा सा आप कॉल साइड के लिए अपॉर्चुनिटी जब बने तभी लेना, अदरवाइज़ मत लेना। पुट साइड के लिए हम वापस से प्लान करेंगे, लेकिन अगर 50% का फिब रिट्रेसमेंट निकलता है तो हम कॉल साइड भी प्लान कर लेंगे। तो उसी के साथ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछो। एक ये इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है अप साइड के लिए, और एक ये जो हमारी रेड लाइन है, मैंने आपको पहले भी बताई थी कल के दिन भी, वापस से बता रहा हूँ कि ये रेड लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देखो मॉर्निंग में जब हम इसके ऊपर निकले तो कितना अच्छा टारगेट दिया, और जब हम इसके नीचे आए तो आप देखो कितना अच्छा डाउन साइड में भी हमको टारगेट देखने को मिला। So thank you so much, मिलते हैं BankNifty के वीडियो में।